नमस्कार, मेरा नाम आज़ाद कबीर है और आप देख रहे हैं A News Today. दोपहर की बुलेटिन का समय हो चुका है, आइए बड़ी खबरों पर नजर डालते हैं। आज लाल चौक पर तिरंगा फहराएंगे राहुल गांधी, भारी सुरक्षा बल तैनात। सुबह साढ़े ग्यारह बजे सोनवार चौक पर ब्रेक होगा। दोपहर बारह बजे राहुल गांधी लाल चौक पर तिरंगा फहराएंगे। लाल चौक पर भारी तादाद में पुलिस बल तैनात है। पूरे इलाके में बैरिकेड्स लगाकर सील कर दिया गया है। आसपास की सभी दुकानें बंद करवा दी गई हैं। आज चश्मा शाही रोड पर यात्रा का हाल्ट होगा। 30 जनवरी को राहुल गांधी श्रीनगर के कांग्रेस मुख्यालय में तिरंगा फहराएंगे और इसके साथ ही यात्रा खत्म हो जाएगी। राष्ट्रपति भवन का मुगल गार्डन अब अमृत उद्यान कहलाएगा। दिल्ली में राष्ट्रपति भवन के मुगल गार्डन का नाम शनिवार को बदल दिया गया। अब इसे अमृत उद्यान के नाम से जाना जाएगा। इसे हर साल वसंत के मौसम में जनता के लिए खोला जाता है। राष्ट्रपति 29 जनवरी को उद्यान उत्सव की शुरुआत करेंगे। जनता के लिए अमृत उद्यान 31 जनवरी को खोला जाएगा और 26 मार्च तक लोग यहां घूम सकेंगे। हर साल की तरह इस बार भी 5 से 6 लाख लोगों के आने की उम्मीद है। जनता के लिए पहली बार इसे देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने खुलवाया था। इकाना में मैच को लेकर तैयारी पूरी हो चुकी है। लखनऊ में सीरीज बचाने उतरेगा भारत। भारत और न्यूजीलैंड मैच को लेकर पूरी तैयारी हो गई है। लखनऊ के इकाना स्टेडियम में आज शाम सात बजे से मैच शुरू होगा। यहां पहले बैटिंग करने वाली टीम को फायदा मिलेगा। इकाना में ये तीसरा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच है। इससे पहले भी पूर्व में इकाना स्टेडियम में दो मैच हो चुके हैं और दोनों ही मैच टीम इंडिया ने जीता था। यूपी में स्नातक और शिक्षक चुनाव के पांच सीटों पर मतदान कल से। स्नातक क्षेत्र के तीन और शिक्षा क्षेत्र की दो सीटों के लिए 30 जनवरी को मतदान है। मतदान को लेकर रविवार को संबंधित मुख्यालयों से पोलिंग पार्टियों को रवाना किया जाएगा। शनिवार शाम पांच बजे चुनाव प्रचार थम गया। निर्वाचन आयोग ने पोलिंग पार्टियों को रवाना किए जाने की पूरी तैयारी जिलों के डीएम के साथ की है। इसके साथ ही निर्वाचन आयोग ने मतदाताओं की पहचान के चिन्ह तय कर दिए हैं। वोटिंग ईवीएम से होगी। मतदान करने वाले जिलों में प्रयागराज, कौशाम्बी, फतेहपुर, बांदा, चित्रकूट, हमीरपुर, महोबा, जालौन के साथ तकरीबन 31 जिले और शामिल हैं। मिराज के पायलट की मौत, सुखोई के पायलट सुरक्षित। शनिवार को एयरफोर्स के दो ताकतवर फाइटर प्लेन सुखोई और मिराज आपस में टकराकर क्रैश हो गए। दोनों एयरक्राफ्ट की स्पीड इतनी ज्यादा थी कि टकराने के बाद दोनों का मलबा एक दूसरे से 90 किलोमीटर दूर मध्य प्रदेश के मुरैना और राजस्थान के भरतपुर में मिला। इंडियन एयरफोर्स के मुताबिक सुखोई विमान के दोनों पायलट सुरक्षित तरीके से बाहर निकलने में कामयाब रहे। वहीं मिराज विमान के पायलट की मौत हो गई।
केंद्रीय कैबिनेट की बैठक आज 2024 के लिए मंत्रिमंडल में फेरबदल की संभावना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बजट सत्र से पहले आज केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बैठक बुलाई है। बैठक सुबह पीएम आवास पर होगी। इसमें मंत्रियों के कामकाज की समीक्षा होगी। इसके आधार पर ही मिशन 24 के लिए मंत्रिमंडल में फेरबदल हो सकता है। पीएमओ ने बैठक की पुष्टि की है। माना जा रहा है कि बैठक छह घंटे होगी। रक्षा मंत्रालय, गृह मंत्रालय, वित्त मंत्रालय और विदेश मंत्रालय को छोड़कर बाकियों के कामकाज की समीक्षा होनी है। पीएमओ विभिन्न मंत्रालयों के कामकाज पर अब तक दिए गए प्रेजेंटेशन पर रिपोर्ट कार्ड रखेंगे और प्रधानमंत्री प्रतिक्रिया देंगे। 2024 में होने वाले चुनाव चीन को उकसा सकते हैं। 2025 में हो सकता है युद्ध। अमेरिका के four star air force general Mike Minihan ने आशंका जताई कि अगले दो साल में अमेरिका और चीन के बीच युद्ध हो सकता है। 30-31 जनवरी को होने वाली बैंकों की हड़ताल अब रद्द हो चुकी है। United Forum of Bank Unions ने मुंबई में हुई बैठक में बनी सहमति के बाद 30-31 जनवरी को होने वाली बैंक हड़ताल रद्द कर दी है। इससे पहले कई बैंक यूनियंस ने 30-31 जनवरी को हड़ताल की घोषणा की थी। इस हड़ताल के चलते लगातार चार दिन मतलब 28 से 31 जनवरी तक बैंक बंद रहने वाले थे। 30 और 31 जनवरी को बैंक कर्मचारी हड़ताल पर जाने वाले थे। वहीं 28 जनवरी को महीने का चौथा शनिवार और 29 जनवरी को रविवार होने की वजह से बैंक बंद हैं। सर्द हवाओं ने बढ़ाई यूपी में ठंड। हिमालय से आ रही सर्द हवाओं ने uttar pradesh में सर्दी बढ़ा दी है। दिन में धूप के चलते मौसम ठीक बना है, लेकिन सूरज ढलते ही पारा गिर गया। पिछले 24 घंटे में आगरा सबसे ठंडा रहा। यहां का तापमान 5.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। पीएम मोदी ने की साल की पहली मन की बात, पद्म पुरस्कार विजेताओं पर की चर्चा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को मन की बात में देशवासियों को संबोधित किया। उन्होंने पद्म पुरस्कार पाने वाले लोगों की कहानियां बताई और लोगों से भी उनके जीवन की कहानियां पढ़ने की अपील की। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि लोकतंत्र हमारी संस्कृति में है, सदियों से ये हमारे कामकाज का भी एक हिस्सा रहा है। स्वभाव से हम एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी है। मन की बात कार्यक्रम का ये सत्तानवा एपिसोड है, जो इस साल का पहला एपिसोड है। देश और uttar pradesh की खबर के लिए आप देखते रहिए A News Today.